नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel stock of the day में। और आज हम बात करेंगे IRCTC के बारे में। IRCTC का जो stock है वो स्प्लिट हो रहा है, ऐसी न्यूज़ है और उसके बारे में हम बात करेंगे। गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए, तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि जो भी न्यूज़ है शेयर मार्केट से रिलेटेड वो हम लाते रहते हैं वो आपको मिलती रहे। देखिए, IRCTC का जो शेयर है वो मंडे को यानी कि आ, कल को जो ये शेयर है इस पाँच छः परसेंट यानी लगभग छः परसेंट का इसने इसमें जंप आया है। और ये जंप किस बात के लिए है? क्योंकि stock का जो स्प्लिट करने का अनाउंसमेंट किया है इसकी वजह से इसमें हाइक आई है और ये लगभग छः परसेंट के लगभग कल ये बढ़ा था। और जो इसका आउटलुक ये है कि जो I I R C T C है वो जो post Covid Indian travel and tourism scenario में है, यानी कि कोविड के बाद और कोविड की सिचुएशन के दौरान भी शेयर ने अच्छा रिटर्न दिया है। और रेलवे का जो प्राइवेटाइजेशन की बात भी हो रही है तो वो भी एक वजह हो सकती है। ठीक है जी, तो इसी के बारे में हम बात करेंगे कि अगर ये प्राइवेटाइजेशन हो रहा है तो अच्छा है, कितना अच्छा चॉइस होगा ये, और ये आज हम डिस्कस करने वाले हैं। IRCTC का जो शेयर स्प्लिट हो रहा है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। इसके अलावा आपको बताना चाहूँगा, देखिए कोई भी शेयर या किसी भी stock में इन्वेस्ट करने से पहले केवल वीडियो को देख के आप इन्वेस्ट नहीं करें, अपनी खुद के एनालिसिस ज़रूर कीजिएगा और अपनी फाइनेंशियल एडवाइजरी राय लीजिएगा। आपको बताना चाहूँगा, शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करने के लिए Demat Account की आवश्यकता होती है और एंजल ब्रोकिंग इंडिया का नंबर वन सर्विस ब्रोकर है जिसमें आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, लिंक में आप क्लिक करके अकाउंट ओपन करें और जो भी वहाँ पे बेनिफिट आपको मैं उनका आप, आप लाभ उठाइए। ठीक है जी, चलिए बात करते हैं IRCTC के बारे में। देखिए कल क्या मंडे का कारोबार रहा है, ये जो यहाँ पे शो कर रहा है, देखिए 5.78%, ठीक है जी, चौबीस सौ छियासठ रुपये पे जाके ये बंद हुआ था। आप देख रहे हैं कितनी बढ़िया इसमें तेज़ी रही है। देखिए स्टॉक स्प्लिट का मतलब क्या होता है, हम बात करेंगे इस पे कि स्टॉक स्प्लिट क्या होता है। यानी कि कंपनी का जो वैल्यूएशन है उसको सेम रखा जाए और स्टॉक के नंबर को डबल कर दिया जाए या बढ़ा दिया जाए, यानी कि कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है उस पर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन जो स्टॉक का वैल्यू है उसको कम कर दिया जाए क्योंकि उसके नंबर बढ़ जाएंगे। ठीक है जी। और अब सवाल ये तो है कि कोई भी जो कंपनी है वो स्टॉक को स्प्लिट कब करती है, यानी कि स्टॉक जो है स्प्लिट कब करती है कंपनी, कोई भी कंपनी। देखिए इसका रीज़न होता है या तो जब स्टॉक का जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत हाई हो जाता है, और जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं यानी कि हमारे और आप जैसे जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं उनको वो ख़रीद नहीं पाते। यानी कि हमें आप देखिए चौबीस सौ छियासठ रुपये का शेयर लेने के बाद बारे में दस बार सोचना पड़ता है और उसके बाद भी लेना नहीं पाते हैं। और दूसरा ये कि to increase the number of shares directly and to let more investors get involve, यानी कि ज़्यादा इन्वेस्टर्स, देखिए अगर अगर चौबीस सौ छियासठ रुपये का है तो मैं शेयर को नहीं खरीद रहा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि काफ़ी महंगा शेयर है, वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन अगर यही चौबीस सौ छियासठ का जो शेयर है इनकी क्वांटिटी बढ़ा दी जाएगी और एक शेयर मान लीजिए पाँच सौ रुपये या चार सौ रुपये कर दिया जाता है तो मैं इसमें एंटर कर जाऊँगा, क्योंकि मुझे लगेगा कि कंपनी की वैल्यूएशन सेम है और जो कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन वो भी सेम है, लेकिन जो शेयर है वो मुझे लो प्राइस पे मिल रहा है, जो शेयर है वो मुझे लो प्राइस पे मिल रहा है, तो मैं उस शेयर में एंटर कर जाऊंगा। तो देखिए अब बात करते हैं कि जो इन्वेस्टर्स हैं IRCTC में जो इसमें इंटरेस्टेड क्यों हैं, यानी कि इस शेयर में क्यों इंटरेस्टेड है इन्वेस्टर्स। इसका रीज़न देखिए क्या है। देखिए मैं मैक्सिमम का चार्ट लगाता हूँ आपके सामने। देखिए कभी जो शेयर देखिए यहाँ पे था ये, और यहाँ से आप ये यानी कि शेयर जब से इस लिस्टेड हुआ ये कंपनी, ये नीचे गिरा ही नहीं है। देखिए जब इसका आईपीओ आया था उसके बाद से देखिए इन्होंने 216 परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न इसने बना के दिया है। तो कंपनी की अच्छी वैल्यूएशन है और सबसे बड़ी बात यह है कि कंपनी का जो बिजनेस है इस पे इसका एकाधिकार है, यानी कि इसके कंपेयर की दो दूसरी कंपनी मार्केट में नहीं है। और देखिए अगर मैं बात करता हूँ लास्ट सिक्स मंथ की, तो आप देखेंगे sixty seven point eight three percent, यानी कि पिछले छः महीने में इसने साठ परसेंट से ज़्यादा का जो है इसने जो है इसने रिटर्न दिया है। ठीक है जी। तो देखिए इन्वेस्टर का जो इंटरेस्टेड होने का यही मतलब है कि जो इसका जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छा है, जिसमें काफ़ी जो सभी इन्वेस्टर्स IRCTC का शेयर जो है लेने के बारे में इंटरेस्टेड हैं। और अभी केवल और केवल इसलिए कहने की क्योंकि जो प्राइस है वो काफ़ी हाई वैल्यूएशन पे है, यानी काफ़ी हाई है, तो जिसकी वजह से जो है वो लेने के लिए इसे अब पीछे हटते हैं कि नहीं ले पाते हैं। लेकिन अगर कंपनी की वैल्यूएशन यही सही रहेगी, यही सेम रहेगी और स्प्लिट हो जाएगा स्टॉक जैसा कि मैंने आपको बताया, तो इन्वेस्टर इसमें बिल्कुल एंटर करेंगे। तो देखिए हम बात कर रहे थे जो इसके बिजनेस के बारे में, जो IRCTC कंपनी है ये जो रेलवे की कैटरिंग की, वाटर मैन्युफैक्चरिंग का इकलौता प्लेयर है, यानी कि रेलवे का जो भी कैटरिंग है, मैन्युफैक्चरिंग है, क्रिएटिंग की जो है कैटरिंग की, उसका मोनोपोली है, मोनोपोली है इसकी। लॉकडाउन के बाद जैसे नॉर्मल ट्रेवल ट्रांसपोर्टेशन हो गया है रिज्यूम, और अभी भी देखिए 90% एक्टिविटीज़ भी शुरू नहीं हुई है, 80 टू 85 90 के, और इस टाइम ये आप देख रहे हैं कि इसकी वैल्यूएशन क्या है, प्राइस कहाँ पे है, तो क्योंकि मोनोपोली है इस सेक्टर में इसकी, तो शेयर का बढ़ना बिल्कुल जायज़ है और शेयर को जो है इसका कोई कंपटीटर नहीं है, तो बिल्कुल एक ही कंपनी है, तो ये बिल्कुल शेयर में जो है वैल्यूएशन है। और देखिए यही सब जो कारण है वो इंडिकेट करते हैं कि जो आने वाला टाइम है, आने वाले दिनों में कंपनी का जो नेट कैश पोजीशन है वो स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग रहेगा, फाइनेंशियल अच्छा है। इसके सिवा जो ऑप्शनल इनकम है कंपनी की वो भी काफ़ी अच्छी रहने वाली है, यानी कि चाहे रेलवे प्राइवेटाइजेशन की बात हो, चाहे नॉन कन्वेंशन इनकम की बात को जिसमें speciality painting and payment gateway होता है, और जैसे कि potential in e catering business जो कि इसका ऑलरेडी है ही। तो देखिए अगर एक नज़र हम डालें इसकी जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या क्या है, देखिए बावन वीक हाई पे है और effectively using share holders fund, return equity R O E जो इसका है पिछले दो सालों से काफ़ी अच्छा है। कोई भी कंपनी में डेट नहीं है, डेट फ्री कंपनी है और प्रॉफिट जो है वो प्रत्येक जो क्वार्टर पिछले तीन क्वार्टर से इंक्रीज हो रहा है। रेवेन्यू भी जो है वो पास्ट दो क्वार्टर से इंक्रीज हो रहा है और जीरो प्रमोटर प्लेज यानी कि कोई भी शेयर गिरवी नहीं है कंपनी का। एफ आई आई और E P F I institution increasing their share holding यानी कि एफ I I और जो ई पी आई में इसकी काफ़ी अच्छी होल्डिंग है और एक महीने में पिछले एक महीने में बीस परसेंट से ज़्यादा का इसने गेन किया है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट है प्राइस अबव शॉर्ट और मीडियम लॉन्ग टर्म में। तो ये कुछ बातें थी जो कि पॉजिटिव है कंपनी के बारे में। इसकी वजह से सभी इन्वेस्टर्स इसको खरीदने के बारे में और इस पे नज़र बनाए हुए हैं। देखिए इसके अलावा बात कर लेते हैं कि इसमें वीकनेस क्या है, यानी कि शेयर में क्या वीकनेस है और क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। देखिए एक तो डाउन ग्रोथ इन यानी रेवेन्यू और प्रॉफिट में थोड़ा सा वैल्यूएशन यानी कि थोड़ा सा वैल्यूएशन आया है, थोड़ा डिग्रेज हुआ है। बाकी शेयर होल्डिंग जो एम एफ जो उन्होंने थोड़ी म्यूचुअल फंड जो है उनकी जो शेयर होल्डिंग है वो थोड़ी कम हुई है, उन थोड़ी उन्होंने शेयर होल्डिंग अपनी कम की है। ईयर ऑन ईयर जो है जो नेट प्रॉफिट है वो थोड़ा कम हुआ है और जो नेट प्रॉफिट है उसमें मेजर फॉल यानी कि थोड़ा ज़्यादा जो नेट प्रॉफिट है उसमें ज़्यादा गिरावट थोड़ी देखी गई है। लेकिन ओवरऑल आप देखेंगे कि मोनोपोली वाली कंपनी है, कोविड की वजह से आप लगा सकते हैं कि कुछ ऐसे में थोड़ी बहुत सिचुएशन ख़राब रही हो। बाकी आपने देखा ही होगा कि प्राइस कहाँ पे चल रहा है और ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको इसमें लॉस होने वाला है। तो आप देख सकते हैं कि जो अपॉर्चुनिटीज़ भी इसमें देखिए लास्ट थ्री मंथ से जो है ब्रोकरेज इसको रिकमेंड कर रहे हैं, पॉजिटिव ब्रेकआउट है, हाई वॉल्यूम और हाई गेन है, R S I indicating price strength यानी कि आर एस आई है जो शेयर का वो भी ये इंडिकेट कर रहा है कि आपको इसमें बाइंग करनी चाहिए, वो भी हाई पे है। बाकी स्टॉक का पी थोड़ा महंगा फोर्टी है, लेकिन आप प्राइस के अकॉर्डिंग ज़्यादा महंगा नहीं है। तो देखिए ये IRCTC के बारे में पूरी जानकारी थी, एनालिसिस थी, आप बिल्कुल इसमें इन्वेस्ट कीजिएगा। अभी जैसे कि आप खरीदना चाह रहे हैं आप अभी भी खरीद सकते हैं और आप चाह रहे हैं कि स्प्लिट होने के बाद इसको परचेज किया जाए, इसको खरीदा जाए, तो वो भी आप कर सकते हैं।
तो देखिए ये दस रुपये की फेस वैल्यू का शेयर है, वन इंटू फाइव करते हैं या वन इंटू टेन करते हैं, वो कंपनी पे डिपेंड करता है। तो ये कंपनी अभी जैसे ही डिसीजन होता है उसके अकॉर्डिंग आपको ये बिल्कुल मिल सकता है। अगर आपने शेयर आपने ख़रीदा हुआ ऑलरेडी तो आप इसको बनाए रखिएगा, और अगर आप चाहते हैं अभी एंटर करना कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप स्प्लिट होने के बाद चाहते हैं तो उसके बाद भी आप कर सकते हैं। तो देखिए ये थी जानकारी IRCTC के बारे में। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो लाइक और सब्सक्राइब करके एनकरेज कीजिएगा। Thank you very much for watching.